जोरदार मोमेंटम के साथ स्टॉक कारोबार कर रहा है पोस्ट और इंग्स डेस हाई पर और पिछली तिमाहे में जो कंपनी का मुनाफ़ा रहा है वो 21% ग्रो हुआ है आए करीब 17% बड़ी है नेतिज्यों के बाद CNBC आवाज से एक्स्क्लूजिव बातचीत करते हुए कंपनी के CMD वेक कुमार देवगन ने कहा कि कंपनी की ओजना 2025 सक जीरो NPA कंपनी बनने की है साथी कंपनी बड़े पिमाने पर ग्रीन हाइडरोजन प्रोजेक्ट फाइनन्स कर रही है अभी हमने रिसेंट्लि ग्रीन हाइडरोजन ग्रीन ऑपाज़ार कोड़े उसमें समनल 80 परसेंट अमांट 4000 कोड़ हम उसकी फाइनन्सिंग कर रहे हैं यह प्रोजेक्ट अभी ओमान में स्थाभित होने जा रहा है इसके लिए off-tech क्या भी इंद्जाम हो गया है। इसी तरह के green hydrogen और green ammonia के Odisha, Tamil Nadu, Gujarat में भी प्रोजेक्ट आ रहे हैं। उसकी financing करने के लिए भी हम लोग तैयार हैं। एक important statement आपकी तरह से press conference में दिया गया कि 2025 तक REC zero NPA company होगी। अभी situation की बात करें तो जो old NPA projects हैं वो कितने हैं और चो NCLT में resolution के लिए मौजूद है। अभी हमारा net NPA 0.97% है मात्र और लगभग अभी NCLT में लगभग 10 से 12 projects हैं। और कुछ liquidation के process में हैं। हमारा मानना है कि अगले दो वर्षव में या तो NCLT में प्रोजेट का निदान हो जाएगा। अथ्वा जो NCLT में इसका निदान नहीं हो सकता है जिसका liquidation है उस वो प्रक्रिया भी दो साल के अंदर पूर्ण हो जाएगी। तो क्या वज़ा है जो आप एप्रोज कर रहे हैं कि सीलिंग को बढ़ा दिया जाए। विशेशकर मेट्रोपोलिटन सिटीज में लार्ज वैल्यो और ट्रांजेक्शन हो रहा है। जो भी थोटा फ्लाइट भी लोग बेचते हैं उस पर विशेशकर कैपिल गेन एक करोड से ज्यादा हो रहा है। अभी तक क्योंकि सीलिंग है किकल पचास लाग तक ही इन्वेस्ट कर सकते हैं तो इसमें उभोकताओं के तरह से मांग आ रहे थी कि इसकी सीलिंग को बढ़ाने के प्रयतन किया जाए। इसके लिए हमने इन्वेस्टर्स मीटिंग की थी मुंबई में की, बैंगलुर में की, गौओ में की, सभी जगा से हमे फीडबैक मिल रहा है कि इन्वेस्टर्स चाहते हैं कि यह सीलिंग पचास लाग से बढ़ा कर एक करव करदी जाए। इसलिए हमने Ministry of Power के मांद्या से Ministry of Finance को अन्रोथ किया है। बतादें कि Money Control पर दिये गए विचार एक्सपर्ट के अपने नीजी विचार होते हैं। वेबसाइड या मैनेजमेंट इसके लिए उतरदाई नहीं है। यूजर्स को Money Control की सलहा है कि कोई भी निवेशन इंडला लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलहा लें।